यह है युगाम फोटोग्राफी टी शेप बैक्ग्राउंड स्टैंड 6 x 9 feet लब 6 feet tall 9 feet wide और यह मैंने मंगाया Amazon से एक वीक पहले इसको order किया था तो अब यह डिलेवर हुआ है इसके side में भी इनोंने कुछ दिया है इदर अलग से इसमें clips है green screen को attach करने के लिए यूज होते हैं तो यह है वो clips यह तो बहुत study है बहुत जादा मजबूत है यह इसमें जो plastic यूज हुआ है यह बहुत जादा study है study plastic यूज हुआ है यहाँ पर भी hold करने के लिए बहुत अच अच्छा है यह है यह है दो rods और यह है main stand यह तो बहुत high quality का material यूज हुआ है कुछ तो तुकड़ा गिरा इसमें पता नहीं किस चीज का है को ऐसे open करना है तो यह ऐसे खुलेगा इसको पकड़ के आप ऐसे adjust कर सकते हो इसकी size length आपको इसके कितनी रखना है यह adjust कर सकते हो once आप इतना adjust कर लेते हो तो आप इसको फिर इसको button को ऐसे कर लोगे तो यह यहाँ पर fit हो जाएगा यह दो rods इदर लगेंगे इसके अंदर तो spring लगाए तो यह stand ऐसे लग गया है आप इसकी length बड़ा सकते हो आप इसका ऐसे कितना खुलेगा कितना कम होगा यह जासे adjust कर सकते हो यहाँ से बहुत study material यूज हुआ है इसमें इसकी length बड़ाने के लिए आपको इहां से adjust करना पड़ेगा अब जैसे मैंने इसको open कर लिया है तो मैं इसकी length कितनी भी अब उपर यह आपको दो रॉड लगाना है और यह स्टैंड ऐसे लग गया है यह देख सकते हो इतने उपर नाइन फूट का है और अब इसके उपर में यह ग्रीन स्क्रीन जो के मैंने फ्लिप कार्ट से लिया है थ्री फिफ्टी रूपीज में यह मैं इस पर इंस्टॉल कर लेता हूं और यह अपनी ग्रीन स्क्रीन लगके रैडी हो गई है ऐसा टोटल नाइन फीट है और ऐसा सिक्स फीट है तना है कि यह आराम से आपके फ्रेम में आ जाएगा आप नीचे देख सकते हो नीचे भी अच्छा खासा आपको दिखेगा यह अगर ऐसे बीच में आ र लेकिन मैंने टी शेप लिया है उसमें अलग टाइप की लिया है यह लाइकरा का कपड़ा है तो इसमें जुर्या नहीं आती है यह सबसे अची बात है उसकी और यह थोड़ा सा ट्रांस्पेरेंट है लेकिन ग्रीन स्क्रीन के लिए आपको यह कपड़ा काफी रहेगा तो यह था इसका रिवीव अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्ली सब्सक्राइब टो मैं चैनल एंड थैंक्स फर वाचिंग